Hello guys, आपका हमारे YouTube channel technical Sweta में स्वागत है। गाइज आज के इस video में हम Paytm से D T H recharge करना सीखेंगे। गाइज अगर आप जानना चाहते हैं कि Paytm से D T H recharge कैसे करें तो आज का ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो गाइज Paytm से D T H recharge करने के लिए सबसे पहले आपको Paytm का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। Paytm का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज इससे आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है रिचार्ज एंड बिल पेमेंट्स। तो गाइज यहाँ पर आपको रिचार्ज एंड बिल पेमेंट्स के नीचे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो गाइज यहाँ पर आपको D T H recharge करने के लिए यहाँ पर आपको D T H recharge में क्लिक कर देना है। जैसे आप D T H recharge में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका ऊपर में दो ऑप्शन है, पहला है D T H recharge और दूसरा है केबल टीवी। तो गाइज अगर आप D T H recharge करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको D T H select कर लेना है और अगर आप केबल टीवी रिचार्ज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको केबल टीवी सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइज चूँकि हम यहाँ पर D T H recharge करेंगे इसलिए यहाँ पर हम D T H select कर लिए हैं। तो गाइज जैसे आप D T H select करते हैं यहाँ पर आपका D T H का अलग अलग कंपनी का नाम दिखाई पड़ता है। जैसे कि यहाँ पर आपका है Tata Play, Airtel digital T V, Dish T V और भी यहाँ पर आपको बहुत सारे कंपनी का नाम दिखाई पड़ेगा। तो गाइज आपका D T H जिस भी कंपनी का है वह कंपनी यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर हम टाटा स्काई का जो मेरा डी टी एच है उसे रिचार्ज करेंगे, इसलिए यहाँ पर हम टाटा प्ले टाटा प्ले को ही टाटा स्काई कहा जाता है, तो यहाँ पर हम टाटा प्ले सिलेक्ट कर लेते हैं। तो गाइज अगर आपका एयरटेल डिजिटल टीवी है तो यहाँ पर आपको एयरटेल डिजिटल टीवी सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपका डिश टीवी है तो यहाँ पर आपको डिश टीवी सिलेक्ट कर लेना है। उसी तरह अगर आपका डी टू एच या फिर सन डायरेक्ट का डी टी एच है तो यहाँ पर आपको डी टू एच या फिर सन डायरेक्ट सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हम टाटा प्ले सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे आप डी टी एच कंपनी का नाम सिलेक्ट कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपका ऑप्शन है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या फिर सब्सक्राइबर आईडी। तो गाइज आपका डी टी एच में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वह मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको इंटर करना है, या फिर यहाँ पर आप डी टी एच का एक सब्सक्राइबर आईडी होता है तो यहाँ पर आप डी टी एच का सब्सक्राइबर आईडी भी इंटर कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर हम डी टी एच का सब्सक्राइबर आईडी इंटर कर लेते हैं। अगर आपके पास डी टी एच का सब्सक्राइबर आईडी नहीं है तो आपके डी टी एच में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है यहाँ पर आप वो मोबाइल नंबर भी इंटर कर सकते हैं। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या फिर सब्सक्राइबर आईडी इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है प्रोसीड का। तो गाइज यहाँ पर आपको प्रोसीड में क्लिक कर देना है।
जैसे आप प्रोसीड में क्लिक कीजिएगा ये कुछ देर तक प्रोसेसिंग लेगा और जैसे यहाँ पर आपका प्रोसेसिंग कंप्लीट होगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज अब आप अपना डी टी एच जो है उसे रिचार्ज करना चाहते हैं, आपका मंथली पैक जो भी है वह अमाउंट यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। यानी कि आप जितना भी रुपये का डी टी एच रिचार्ज कराना चाहते हैं वह अमाउंट यहाँ पर आपको इंटर कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर आप फिफ्टी रुपीज़ से लेकर फोर्टी नाइन थाउजेंड तक इंटर कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर हम आपको दिखाने के लिए दो सौ रुपया इंटर कर लेते हैं। अमाउंट इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है नेक्स्ट का। तो गाइज यहाँ पर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है अप्लाई कैशबैक ऑफर, यानी अगर आप Paytm Se D T H recharge करके कैशबैक अर्न करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कैशबैक ऑफर को अप्लाई करना होगा। तो जैसे आप यहाँ पर अप्लाई कैशबैक ऑफर में क्लिक कीजिएगा उसके बाद आगे का प्रोसेस कंप्लीट कीजिएगा। यहाँ पर आपको Paytm की तरफ से कुछ कैशबैक मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपका नीचे एक ऑप्शन है पे का। तो गाइस यहाँ पर आपको पे में क्लिक कर देना है। जैसे आप पे में क्लिक कीजिएगा ये कुछ देर तक प्रोसेसिंग लेगा और जैसे आपका प्रोसेसिंग कंप्लीट होगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपका सबसे ऊपर में है पेटीएम बैलेंस, यानी कि अगर आपके पेटीएम वॉलेट में कुछ बैलेंस है तो आप पेटीएम वॉलेट बैलेंस से भी डी टी एच रिचार्ज कर सकते हैं, या फिर आपके पेटीएम में जो बैंक अकाउंट ऐड है उस बैंक अकाउंट के थ्रू भी आप यहाँ पर डी टी एच रिचार्ज कर सकते हैं। या फिर यहाँ पर आपका और भी बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पर आपका है debit card, credit card, U P I, यानी कि आप अदर किसी यू पी आई के थ्रू भी यहाँ पर डी टी एच रिचार्ज कर सकते हैं। और यहाँ पर आपका नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो गाइज आप जिसके भी थ्रू डी टी एच रिचार्ज कराना चाहते हैं वह यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर हम मेरा पेटीएम में जो बैंक अकाउंट ऐड है उस बैंक अकाउंट के थ्रू हम डी टी एच रिचार्ज करेंगे, इसलिए यहाँ पर हम बैंक अकाउंट को सिलेक्ट कर लिए हैं। बैंक अकाउंट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है पे का। तो गाइज यहाँ पर आपको पे में क्लिक कर देना है। जैसे आप पे में क्लिक कीजिएगा आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज आपके पेटीएम में जो बैंक अकाउंट ऐड है उस बैंक अकाउंट का यू पी आई पिन यहाँ पर आपको एंटर कर लेना है। बैंक अकाउंट का यू पी आई पिन इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका नीचे एक चेक मार्क का ऑप्शन है। तो गाइज यहाँ पर आपको चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो जैसे आप चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कर देते हैं यहाँ पर आपका Paytm Se D T H successfully recharge हो जाता है। तो गाइज इस तरह से आप बहुत ही आसानी से Paytm Se D T H recharge कर सकते हैं। तो गाइज I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इस तरह के हेल्पफुल वीडियोज पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।